तो यार अगर आप architecture हो, Maya जैसे software पे काम करते हो, 3D software पे काम करते हो, ये वीडियो especially आपके लिए plus में आपको कहना जाता हूँ, अगर आपका budget 90,000 से लेके 2,00,000 तक है, आज हम इस price range की बात करेंगे, and भई अगर आपका budget 90,000 से कम है न, मैंने उसकी वीडियो पहले ही कियो है, मेरे चैनल पे आपको देखनी को मिल जागे, उसको चाओड करना है, तो start करते हैं वीडियो, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार मेरा intro, तो hello, मेरा नाम है Robin Robin, welcome to the Aajla, the unboxing, आपका बहुत-बहुत सभागत है, मेरे चैनल पे अगर चाहिए पे नए आजाएंगे, सब्सक्राइब वीडियो को करते हैं, लाइक इन इस्टार्म पे कर लो, फॉलो, लिंक को कर रहा है, यार आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, उसको चाओड कर लेना, तो start करते हैं, अभी start करते हैं, अगर आपका बचेट नब्यज़ार से लेक के एक लाख दस थाजार हो जाता है, इस price range में, मैं आपको कहना जाता हूँ भी, मैंने रखे हैं, तीन लैप्टाप, तीनों लैप्टाप आपको पूरे loaded मिलने वाले है, सीधी बात करते हैं, ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं, सीधी बात करते हैं, नमबर थ्री की, ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा, 144 रिफ्रेश्टर के साथ इसकी डिस्प्ले को अर्टी मिल जादी, तो भई 90 सार के बगर में 16GB RAM मिल जाना, 4GB ग्राफिक कार्ड मिल जाना, एंड इतने एच्छे डिस्प्ले डिसाइन कारा मिल जाना, सच में मैटर करता है, अगर आपने ग इसकी डिस्प्ले मिल जादी, जो कि आइपस लावल डिस्प्ले जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आदी, तो यार 144 रिफ्रेश्ट सच में मैटर करता है, आपकी डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी होने वाली है, प्रसाइसर की बात करूं, आपको i5 भी मिल जागा, आपको i7 बी मिल जाएगा, storage की बातों को 8GB भी मिल जाएगा, आपको 16GB मिल जाएगा, and storage का वेरिट भी आपको different मिल जाएगे, graphic card की बातों को 4GB, graphic card मिल जाएगा, operating system की बात करूं, आपको Windows 10 देखने को मिल जाएगा, बैंटरी लाफ की बात करूं, तो सच जबताऊं को तो आपको 7 अब उसका benefit आप प्रवाइड कर देता है, अगर आपने जादा भी यूज़ करना तब भी ठीक है, प्राइस की बात करूं, 85,000 से लेके आपको ये 95,000 के बज़र में, Asus Rock Citrix G15 देखने को मिल जाएगा, तो यहार में स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया, Asus Rock Citrix के अभी आगे बात करते है, नबर टू की नबर टू पर यार मैंने रखाया, Asus Rock Zabras G14 को, अगर इस लेप्टाप की बात करूं, 2020 में सबसे ज़्यादा पसंद किये जाना है वाला, प्लस ये सबसे ज़्यादा विकने वाला लेप्टाप है, विकर्स आपको एक stylish premium color के साथ देखने क मिलेगा, आपको backside में lighting देखने को मिल जाते है, जो कि आपको customize कर सकते हो, and आपको 8GB RAM भी मिल जाएगा, 16GB RAM भी मिल जाएगा, आपको 4GB Graphic Card भी मिल जाएगा, आपको 6GB Graphic Card भी मिल जाएगा, ये laptop best है for animation के लिए, graphic design के लिए, programming के लिए, coding के लिए, अगर आप architecture हो, student हो, अग आप नहीं कर सकते हैं, लेकिन कई बंदे होते हैं, जिनको ये design नहीं चाहिए होता, ठीक है, तो ये चीज़ा आपको देख लेना, plus अगर आपने gaming करने हैं, labstream करने हैं, जैसे भी यूज़ करना, कोई भी hardware यूज़ करना, आप easily normally कर सकते हो, because इसके specification ही बहुत हगरे ही मिल जाते हैं, आपको anti-dust cooling मिल जाते हैं, dual fan मिल जाते हैं, और भी specification बहुत है, आपको 120 difficulty के साथ इसके display मिल जाती है, मैं main specification की बात कर ले तो आपको थोड़ा सा deeply पता चल जाएगा, तो ये display की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती, जो की IPS anti-glare display, processor की बातों को AMD Ryzen 5 देखने को मिलता, 4600 storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है, expendable आपको 32GB तक प्लस आपको 1TB SSD देखने को मिल जाते है, graphic card की बात करो, आपको Nvidia G4 RTX 1650 भी मिल जाते है, 2060 भी मिल जाते है, 2070 भी मिल जाते है, operating इसने की बात करूं, आपको Windows 10 मिल जाते है, battery life की बातों को 10 hours का battery life मिल जाता है, price की बात करूं आपको 90,000 से start हो जाता है, इसका price आपको 10,000,000 के बज़र तक भी देखने को मिल जाते है, मतलु जितना पेख होरूं कि उसके according आपको specification देखने को मिल जाएंगे, तो यार, main specification में आपको Suze Rock Zabras G14 के भी बता दे, ये laptop भी सच में बहुत ज्यादा से है, अगर मेरा budget इतना ह तो गर आप animation करते हो, तो सबसे ज़्यादा matter करते है, आपके display धी है, इसमें आपको 4K display देखने को मिल जाती है, and इसके specification भी बहुत अगरे मिल जाते है, start हो जाता है, ये 85,000 से 80,000 से start हो जाता है, वैसे तो आपको 80,000 से start हो जाता है, इसका price आपको 1,00,000,000,000,000,000,000,000,000 में देखने को मिलता है, बहुत ज़ूद करता है, इसको भी बात करते है, इसके main specification की मैं आपको deeply बता देता हूँ, तो display की बात करूँ, आपको 15.6 inch 4K ultra display मिल जाते है, प्रसेसर की बातों को i5 10, 8th generation के साथ मिलता है, ठीक है, आपको 10th generation भी मिल जाएगा, आपको i7 भी मिल करूँ, आपको 7 hours का बेंटरी लाप प्रवाइड कर देता, प्राइस मैंने आपको पहले बता दिया था, कि 90,000 से स्टार्ट जो था, एक लाख तक भी इसका प्राइस चल जाता है, इस तरको सैप्ट डी बहुत अगड़ा laptop है, तो यह main specification में आपको इस तरको सैप्ट डी के दोसको चावड भी कर लेना, अभी आगे बात करते हैं, अगर आपका बज्ट 1,000,000,000 से लेकर, एक लाख ती 1000,000 हो जाते हैं स्प्राइ ही creators के लिए भी अगर आप animation करते हो 3D animation करते हो graphic designing करते हो coding करते हो programming करते हो प्लस अगर आपने video acting करनी है photo acting करनी है आप सभी के लिए यह laptop बनाया भी बात करते है display की तो आपको 14 inch full HD plus display मिल जाथी जो कि IPS level display second display की बात करूं आपको 12.6 inch की full HD plus display मिल जाते है जो कि IPS level display यह भी मिल जाती है जो कि आपको touch display मिलेगी processor की बात करूं आपको i7 10th animation के साथ मिलता storage की बातों को 16GB RAM मिल जाती है प्रस आपको 1TB SSD देखने को मिल जाते है graphic card की बातों को Nvidia G4 MX250 मिल जाएगा उप्रेडिशन की बात को X360 तो यार सबसे पहले मैं आपको कहना जाता हूँ बहुत international creators के पास आपको यह laptop देखने को मिलेगा and इसके specification भी आपको पूरे loaded मिल जाते है अगर आपने long time-pid काम करना आप easily normally कर से होगे आपको बहुत पसंद आने वाला है उसके साथ हमीं बात करते हैं भी आपको एक stylish premium color के साथ देखने मिलेगा दो colors में आता है जो भी आप लेना चाहते हो आप ले सकते हो बात करते हैं इसके main specification की तो यह display की बातों को 15.6 inch 4K display मिल जाती है जो की touch screen है जो की HP pen के साथ आती है ठीक है processor की बात करूँ आपको i7 10th animation के साथ मिलता है storage की बातों को 16GB RAM मिल जाती है पर आपको 512GB SSD देखने हो बिल जाती ग्राफिक कार की बात करूँ आपको GTX 1660 Ti मिल जाएगा वह भी 4GB के साथ operating system की बातों को window 10 मिल जाती है battery की बात करूँ आपको 30 hours का battery ला मिल जाता है price की बातों को slim and stylish design चाहिए color wise वा आपको premium touch होना चाहिए उसके साथ अगर आपको two in one laptop चाहिए and अगर आप architecture हो आपको ये laptop चाहिए आपके लिए करने वाला अगर आप कहीं लेकर जाओगे तो वह बुचीज आपकी मतलब personality को आगे लेकर जाएगी अभी बात करते हैं इसके में specification की तो display की बात करूँ आपको 13.5 inch full HD plus display मिल जादी जो की touch display आप processor की बातों को आपको पहले रिपीड कर दिया था आपको 16GB RAM भी मिल जाएगी स्टोरेज भी आपको इन्प्रीज मिल जाएगी ग्राफिक कार आपको 4GB मिल जाएगा आपको इस प्लस भी देखने को मिल जाएगा अपको 11 आवर्स का पैंटरी ला मल जाएथा प्रास की बात करूँ नभी हजार से साड़ हो जाएथा दो लाग के पहरता का आपको देखने को मिल जाती है तो यार मेन टाइचर हो न तो आपके हाथ में पकड़ी होंगी होल्ड की होंगी कहीं लेकर जाएगा वो सच में वहाथ सूड करने वाली है प्लस स्पैसिलिकेशन के अकॉर्ड़ भी आपको पूरी लोड़ड मिली जाती है अब यह आगे बात करते हैं अगर आपको बजट देड़ ला की और जाना आपने 8GB RAM की और नहीं जाना ठीक है वैसे देखा जाए ओवराल जो दो लैटोप है वो बहुत ज्यादा सही है बस आपने इस चीज़ का दियान रखना है कि आपने 16GB RAM की और मिनिमम जाना ही जाना है तो अभी मैंने आपको इतने Laptops बता दिया जो भी आप ले पे नहीं कर सकते, ज्यादा पे करने की जुरूत भी नहीं है नभी जार के प्रड़ेट याप इसको ले लो आपके लिए बहुत जादा सही होने वाला है अग्र आपने जाना है एपल नग्र प्रोके और भू तो आपके लिए जन्णत होने वाली है ठीक है उसके बद मैं आ कातानी दोस्तों को फिरी दोस्तों में दोस्तों के भी दोस्तों पेडर ईको प्रनोक भी सिंआपको सब्सक्राइब विशक्रइब विडिक करते लाइक आए अंस्ताघ्रा प skipped या लीकघा आपको डीस्केपश्य istiyorum व्हाक्ण wraps में देखने मैं जलास को जाबद भलन मीमी को रहते निए निमने गुडसा, धन्की कर दे निए छुछते